नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke.
तुला राशिफल साल 2024। साल की शुरुआत में पहला जो चौदह दिन है, यानी कि जब तक कि सूर्य धनु राशि में है, आपके लिए उत्तम रहेगा। गुरु अकेले ग्रह हैं जो कुंडली में जो चार भावों के कारक भी हैं। गुरु पंचम धन भाव, भाग्य भाव, ग्यारहवें भाव के कारक ग्रह हैं। और तुला वालों के लिए शुभ जो वक्त है वो रहेगा पंद्रह मार्च से पंद्रह अप्रैल तक, जब सूर्य आपको अच्छा फल देंगे। उसके बाद पंद्रह जुलाई से पंद्रह अगस्त तक जब गुरु दसम भाव में आएंगे, और फिर पंद्रह अगस्त से पंद्रह सितंबर तक बहुत शुभ समय रहेगा। साल का जो आखिरी पंद्रह दिन है, पंद्रह दिसंबर से तीस दिसंबर तक का वक्त, ये भी अति शुभ वक्त रहेगा आपके लिए। इस पीरियड में कोई भी कार्य आप आंख बंद कर कर सकते हैं। देवगुरु बृहस्पति आपके इनकम भाव को देखेंगे और उसी भाव के कारक हैं। धन आता रहेगा, दिक्कत नहीं होगी धन के मामलों में। राहु आपके लिए छठे भाव में है और पंचम भाव में शनिदेव है, तो ये गोचर आपके लिए बहुत शुभ नहीं है, लेकिन अशुभ भी नहीं है, एवरेज चलेगा। सप्तम भाव के स्वामी आपकी कुंडली में मंगल, शनि की दृष्टि पूरे साल इस भाव पर है, यानी शादीशुदा जीवन में आ, कुछ ज़्यादा परेशानियां नहीं है, लेकिन फिर भी परेशानी रहेगी हल्की फुल्की। अगर आप सिंगल हैं तो थोड़ा इंतज़ार करना होगा विवाह के लिए। स्वास्थ्य की बात करें तो देवगुरु बृहस्पति सप्तम भाव में बैठे हैं देव, और तीस अप्रैल के बाद गुरु दूसरे भाव को देखेंगे। मई के बाद स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा आपको सावधान रहना चाहिए। देवगुरु बृहस्पति तीस अप्रैल तक चूंकि केंद्र में है, तो खासकर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत बढ़िया वक्त रहेगा। ये जो पहला चार महीना है, पढ़ाई को लेकर आप बहुत पॉजिटिव रहेंगे, आपका पढ़ाई लिखाई में मन भी लगेगा, कोई एग्जाम वगैरह है वो बहुत अच्छे से आपका जाएगा। स्टूडेंट उच्च शिक्षा की पढ़ाई करना चाहते हैं तो भी ये वक्त बढ़िया है। तो ऐसे में थोड़ा सा आप आगे बढ़िए, पढ़ाई लिखाई पर फोकस बनाए रखिए। तो इस वर्ष सप्तम स्थान पर गुरु और शनि के संयुक्त गोचरी प्रभाव के कारण आप व्यवसायी भाइयों के लिए बढ़िया रहेगा। अप्रैल के बाद कुछ शत्रु हैं जो आपके कार्यों में रुकावट डाल सकते हैं, लेकिन छठे भाव में राहु के प्रभाव से उन पर विजय भी प्राप्त होगी। मई में जब देवगुरु बृहस्पति की स्थिति बदलेगी, तब देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से आठवें घर में आएंगे। तब बिजनेस नौकरी के मामलों में आपको सम्मान मिलेगा, लाभ मिलेगा। विदेश से जुड़ा आपका कोई सपना भी सच होगा। परिवार में अपनों का, भाइयों का खासकर सपोर्ट मिलेगा। सप्तम में गुरु हैं तो प्रभाव से जीवन साथी के साथ रिश्ते बढ़िया रहेंगे। अविवाहित हैं तो आपके लिए विवाह होने की संभावना जैसे अप्रैल तक है। इसके बाद अप्रैल के बाद द्वितीय स्थान पर देवगुरु बृहस्पति और शनि की दृष्टि के कारण परिवार में सुख शांति है। हालांकि बच्चों के लिए बढ़िया वक्त रहेगा। अप्रैल के बाद अष्टम स्थान पर देवगुरु बृहस्पति आपको बच्चों को थोड़ा टेंशन दे सकते हैं, पढ़ाई लिखाई में उसका निगेटिव प्रभाव हो सकता है, तो बच्चों के पढ़ाई लिखाई पर ध्यान रखें। स्वास्थ्य के मामले में उत्तम है, लेकिन जैसे जैसे मौसम चेंज हो उस समय आप ज़्यादा अपना ध्यान रखिएगा और पेट वगैरह का थोड़ा ख्याल रखिएगा। धन की बात करें तो आर्थिक स्थिति प्रारंभ में ज़्यादा अच्छी रहेगी। साल के शुरुआत में जीवन साथी बड़े भाई का सपोर्ट मिलेगा और अप्रैल के बाद द्वितीय चतुर्थ स्थान पर देवगुरु की दृष्टि प्रभाव के कारण भूमि भवन वाहन का सुख मिलता भी दिखेगा। तो विद्यार्थियों के लिए तो अच्छा है, नौकरी की तलाश में है तो जॉब प्राप्ति के योग भी बने हुए हैं। विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं तो भी बढ़िया वक्त है। क्या करेंगे? दुर्गा माँ को दो लौंग रोज अर्पित करें, प्रसाद के रूप में खा लें तो बहुत सारी मुश्किलें आपकी समाप्त हो जाएगी। तो पूरे वर्ष गुरु और शनि की कृपा से आपको परिश्रम का फल मिलेगा। सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या फिर राजनीति के क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो बढ़िया वक्त है। और थोड़ा सा बस सावधान रहना है राहु से। राहु के मंत्र का जप करते रहें, उत्तम रहेगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे। ओम रांग राहवे नमः।